Hello friends, you all are welcome at Vector Educators. मैं आपकी इंग्लिश एजुकेटर स्वाति राठौर स्वागत करती हूँ आप सभी का, आप सभी के अपने ऑनलाइन प्लेटफॉर्म Vector Educators पर। और आज इस वीडियो में हम लोग Antonyms का Part-12 करेंगे। इससे पहले के सभी वीडियोस हमारे चैनल पे अवेलेबल हैं। I hope आप सभी ने वो सारे ही वीडियोस देख लिए होंगे, और अगर अभी भी उनमें से कोई भी वीडियो देखना बाकी रह गया है तो उसे आप हमारे चैनल की प्लेलिस्ट में जाके इजीली देख सकते हैं। So now without wasting much time हम अपना आज का ये वीडियो आगे कंटिन्यू करते हैं और चलते हैं पहले वर्ड की तरफ। पहला वर्ड है हमारा फिलिस्टाइन। देखिए, फिलिस्टाइन का मतलब होता है a person who does not understand the beauty of art, literature, music etcetera. मतलब ऐसा व्यक्ति जो कि कला, साहित्य, संगीत इन सभी चीज़ों का सौंदर्य ना समझे, जो कि अशिक्षित व्यक्ति हो, जिसे आर्ट एंड कल्चर में बिल्कुल इंटरेस्ट ना हो और वो उसे बिल्कुल समझता भी ना हो, ऐसे ही व्यक्ति को हम बोलते हैं फिलिस्टाइन। ऑप्शंस की तरफ आ जाते हैं। Option A is cultured. Cultured का मतलब होगा ऐसा व्यक्ति जो कि वेल एजुकेटेड है, ऐसा व्यक्ति जो कि सुशिक्षित है और जो कला, साहित्य इन सब की सौंदर्य को बहुत ज़्यादा समझता हो, आर्ट एंड कल्चर में जो बहुत ज़्यादा इंटरेस्ट रखता हो। Option B is libertine. Libertine का मतलब हो जाएगा a free thinker in matters of religion, मतलब धार्मिक मामलों में जो खुली सोच रखता हो उसे बोलते हैं libertine. Option C is sober. Sober का मतलब हो जाएगा ऐसा व्यक्ति who is not affected by alcohol, मतलब जो अल्कोहल न पिए हुए हो और जो सौम्य हो उसे बोलते हैं sober. And option D is educated. Educated मतलब शिक्षित व्यक्ति, पढ़ा लिखा व्यक्ति। सभी हमने वर्ड्स के ऑप्शन जान लिए और यहाँ पे ये जो हमारा वर्ड है फिलिस्टाइन, इसका सही एंटोनिम होगा ऑप्शन ए कल्चर्ड, क्योंकि फिलिस्टाइन का मतलब होता है ऐसा व्यक्ति जिसे आर्ट एंड कल्चर में बिल्कुल इंटरेस्ट ना हो, जो उसे बिल्कुल ना समझे, और वहीं कल्चर्ड का मतलब हो जाएगा ऐसा व्यक्ति जो आर्ट एंड कल्चर को समझता हो। आगे बढ़ते हैं। अगला वर्ड है हमारा एलिवेशन। एलिवेशन का मतलब है प्रमोशन या फिर अपग्रेडिंग, ऊपर उठने की प्रक्रिया, इसी को बोलते हैं एलिवेशन। ऑप्शंस पे आ जाते हैं। Option A is reduction. Reduction का मतलब होगा कमी या कटौती, मतलब पहले से कम या छोटा होने की प्रक्रिया, इसे ही बोलते हैं reduction. Option B is humiliation. Humiliation means अपमान, बेइज्जती। Option C is increment. Increment का मतलब हो जाएगा एडिशन या फिर इंक्रीज, वेतन में नियमित रूप से होने वाली वृद्धि, इसी को बोलते हैं increment. And option D is debasement. Debasement का मतलब हो जाएगा lowering the value of a currency, मतलब जो करेंसी होती है उस करेंसी की वैल्यू अगर मार्केट में कम हो जाए उसे डिबेसमेंट बोलते हैं। फॉर एग्जाम्पल, अगर मार्केट में डॉलर का सर्कुलेशन बहुत ज़्यादा हो जाएगा, अगर मार्केट में डॉलर बहुत ज़्यादा अवेलेबल होगा उतनी ही कम उस डॉलर की वैल्यू हो जाएगी। तो इसी को बोलते हैं डिबेसमेंट, मतलब जो करेंसी है करेंसी की वैल्यू में कमी हो जाना, ये हो जाएगा डिबेसमेंट। सभी वर्ड्स के हमने मीनिंग जान लिए। और ये जो वर्ड है एलिवेशन, जिसका मतलब होता है ऊपर उठने की प्रक्रिया, इसका एंटोनिम होगा ऑप्शन है रिडक्शन, विच मीन्स कुछ घटने की प्रक्रिया। आगे बढ़ते हैं, अगला वर्ड है हमारा ग्लूमी। ग्लूमी का मतलब हो जाएगा sad and without much hope, मतलब उदास या फिर निराश, आशाहीन। ऑप्शंस पे आ जाते हैं। Option A is radiant. Radiant का मतलब होगा शोइंग ग्रेट हैप्पीनेस, मतलब उल्लासपूर्ण, जो बहुत ज़्यादा खुश हो। Option B is fragrant. Fragrant means having a pleasant smell, खुशबूदार या सुगंधित। Option C is melodious, means pleasant to listen to, मतलब बहुत ज़्यादा सुरीला। Option D is illusory. Illusory का मतलब होगा based on illusion not real, मतलब ऐसी चीज़ जो कि इल्यूजन पे बेस्ड है और वो सच्ची नहीं है, असली नहीं है, भ्रामक है, उसे बोलते हैं इल्यूजरी। होप आपको सभी वर्ड्स के मीनिंग क्लियर है। और ये जो वर्ड है ग्लूमी, जिसका मतलब हो जाएगा उदास या निराश, इसका सही एंटोनिम होगा ऑप्शन ए रेडिएंट, मतलब खुशी से भरा हुआ, उल्लासपूर्ण। आगे बढ़ते हैं, अगला वर्ड है हमारा बून। बून का मतलब हो जाएगा ब्लेसिंग, मतलब किसी से जब आपको वरदान मिले तो आप बोलते हैं बून मिला है। ऑप्शंस की तरफ आ जाते हैं। Option A is dull. Dull का मतलब होगा लैकिंग ब्राइटनेस, जिसमें चमक की कमी हो। Option B is bane. Bane का मतलब हो जाएगा समथिंग दैट कॉजेज ट्रबल, मतलब दुख का कारण, जो तकलीफ दे हमें, श्राप बोल सकते हैं इसे। Option C is hurt. Hurt मतलब टू कॉज पेन और इंजरी टू समवन, मतलब किसी को तकलीफ देना या किसी को चोट पहुंचाना, हानि पहुंचाना। Option D is harsh. Harsh का मतलब होगा वेरी स्ट्रिक्ट और अनकाइंड, मतलब बहुत ज़्यादा कठिन या निर्मम। तो सभी वर्ड्स के हमने मीनिंग जान लिए। और ये जो वर्ड है बून, इसका हिंदी में मतलब हो जाता है वरदान और इसका अपोजिट हो जाएगा ऑप्शन बी बेन, मतलब श्राप। आगे बढ़ते हैं, अगला वर्ड है हमारा एंटीक। देखिए एंटीक का मतलब हो जाता है very old and therefore unusual and valuable, मतलब ऐसी चीज़ जो कि प्राचीन काल की है, पुराने समय की है और इसकी वजह से उसकी काफ़ी ज़्यादा कीमत है, बहुत ज़्यादा मूल्यवान है वो चीज़, उसी को बोलते हैं एंटीक, मतलब जो पुरानी हो, पास्ट टाइम की हो, प्राचीन काल की हो। ऑप्शंस की तरफ चलते हैं। Option A is common. Common मतलब सामान्य, साधारण, आम। Option B is recent. Recent मतलब लेटेस्ट, जो हाल की ही हो, एकदम नई नई हो। Option C is innovative. Innovative मतलब कोई ऐसा पर्सन जो कि नए नए आइडियाज़ को इंट्रोड्यूस करता हो और उसकी थिंकिंग कैपेसिटी बहुत अच्छी हो, बहुत ज़्यादा क्रिएटिव थिंकिंग हो जिसकी।
उसे बोलते हैं innovative. Option D is youthful. Youthful मतलब यंग, जवानों जैसा। तो हमने सभी वर्ड्स के मीनिंग जान लिए। और ये जो वर्ड है हमारा एंटीक, जिसका मतलब हो जाएगा कोई ऐसी चीज़ जो कि प्राचीन काल की है और इस कारण वो बहुत ज़्यादा मूल्यवान है। इसका सही एंटोनिम होगा ऑप्शन बी रीसेंट, मतलब लेटेस्ट, न्यू, नया नया। होप आपको ये सारी चीज़ें क्लियर है। तो फ्रेंड्स, आज मैंने आपके साथ कुछ वर्ड्स डिस्कस किए, उन सभी के मीनिंग बताए। आज हमने उन वर्ड्स के Antonyms को जानने की कोशिश की है। आई होप आप सभी को ये सारे ही वर्ड्स क्लियर होंगे। अगर स्टिल डाउट है तो आप वीडियो को रिपीट करके भी देख सकते हैं। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है तो इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए अपने मैक्सिमम फ्रेंड्स के साथ, रिलेटिव्स के साथ। और अगर अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ हमारा चैनल भी सब्सक्राइब कर लीजिए, जिससे कि अपकमिंग वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको जल्दी से जल्दी मिल जाया करेगी। फिर मिलेंगे एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए stay tuned with us. Thank you so much, wish you all the best.